तो आज हम बना रहे हैं दम की गोश्की बिर्यानी की रेसीपी तो वीडियो बसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करें बहुती डिलिश्योस रेसीपी है जरूर ट्राइ करें और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को एक ही पार सब्सक्राइब करें एक ही पर बहले को दबाएं वहां पर ओल ओप्शन को क्लिप करेंगे तो आपको मेरी हर रेसीपी की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी सो लेट्स केट स्टाटेट अब मैंने 1.5 kg माटन ले लि ट्रीप बॉड़र और फिलि पॉडर और फिलिप और एंड 1.5 kg करड आट करेंगे इस खतरनाक सी रेसीपी को जरूर ट्राइक करना चाहिए आपको एंड मुझे कमेंट करकर जरूर बताए कि आपको यह खतरनाक सी वाली रेसीपी कैसी लगी अजली आप कर ना किया है इन स यहां पर देख सकते हैं मैं आपसके हम अधर जिछ कर लिया है उस बाइस करने करें ने जिन से इसको एड़ करेंगे इस रिलिंक मैं डिसक्रिप्षिन बॉक्स में दे दिया आप महाँ जा कि देख सकते हैं बनाना बहुत है जरूर रेशिपी देखें अब इसमें वन अड़ाफ लेमन इसको मैं स्क्वीज कर लिए इसको आट करेंगे और इन जब को अची तरीके से मिक्स कर लेंगे अची तरीके से मिक्स हो चुका है तो अब हम इसे टी टू फॉर हवर्स रिश्ट के लिए रख देंगे आप चाहे तो इसे फोर तो फाइवर्स के लिए रख सकते हैं यह दे रखेंगे उतना अच्छा बन काता होगा तो चलिए आप देख लेते हैं मैंने यहाँ पर बासमती यहाँ पर देख सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं एक प्रसर के तरफ आपर मैंने एक खजर रख दिया है पानी के लिए चलिए इस पाइस देख लेते हैं ताल चीनिक चाकला चार से पांच चार से पांच बेली शाथ इलेची एक एंस्टार एक लिए हमेंने ने टू एट 17-18 काली मिर्च तो चलिए इन सब स्पाइस को अब हम पानी में आट कर देंगे यहाँ पर हमारे 3-4 हो चुक है तो चलिए इसका मैंने लीड ओपन कर दिया है यह अब हम इसमें एक कप तेल आट करेंगे यानि वन कप आप आप चाहे तो गरम भी दाल सकते हैं ठंडा भी त अब जादा यम्मी डिलिशेस होती है अब को भी पसंद हो तो जरूर कमेंट में लिग कर बताएं पुझे आपके कमेंट्स पर ने में अच्छे लगते हैं इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करते रहेंगे करते रहेंगे फिर उसके बात क्या करना है मैं आपको बताती हूं सपार में अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे उसके बाद देखते हैं अब मिनिशे थे अच्छी तरीका से कर दो जाया हम यह जब तक मीधरी सखे कि अब घरिया來 तो प्रैस आइट करेंगे तो तो आइट करेंगे कि अम наш एपना स्पून क्रीस्टल वाला सॉल्ट आट करेंगे के मोटा वाला सॉल्ट और भी टेशी तरीके से मिक्स कर लिए और इससे 50 चीजियों कहां है कि अच्छे से कुखो रहा है जब तक हम नेक्स प्रोसेस देख लेते हैं चलिए चलते हैं यहाँ पर मैंने हाफ पंच करियेंडर और पुदीना जिसको चॉप कर लिया है और 6-7 ग्रीन चिली तो चलिए अब हम इसका लिड ओपन करेंगे अब हम इसमें यह ग्रीन चिली करेंगे और इसमें हम थोड़े से चॉप किये हुए करियेंडर एंड थोड़े से चॉप किये हुए पुदीना आट कर देंगे पिर करना तो होई है इन सब को अची तरीकिसे मिक्स कर लेना है इसीप आप जरूर प्राइक करें बच्चों को बड़ों को सभी को पसंदाने तरह से अच्छी तरह से बनाकर सर्फ कर सकते हैं बहुत ज्यादा यम्मी रेसीपी है जरूर ठ्राइक करना चाहिए आपको तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं की बाइए सब्सक्राइब करें और अल उप्षन को क्लिक करेंगे तो आपको मेरी हारे से नूटिफिकेशन में ज़े चेलती रहेंगे चली एची तरहीं किसे मिक्स हो चुका है जिसका यह टिलोज करते आं बढ़ते हैं अनिच पोछास के तरफ यहां पर आप देखसे क्या देख सकते हैं और चाहला अची तरीखे से इस तरह से उचली है एक नजर देख लेते हैं तो टुटेबसपून जिन्जर गलिक पेस्ट एंड हाफ टीस्पून सॉल्ट ले लिया है इसमें अब हम यहाजन का पानी आड करेंगे आपर देख सकते हैं यह वाटर को अब माट करेंगे आपर मैंने 4-5 टेबल स्पून आड कर लिया है चलिए से अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारा मिक्षर है तो इसके फ्लेम को मौफ करते हैं पर मैंने कॉटन का क्लोथ ले लिया आप देख सकते हैं इसमें अब हम यह राइस को आड करेंगे तो यहां पर यह क्लोथ के नीचे मैंने बड़ा सा वेजल रख दिया है जिसे यह पानी आपर स्वेन हो गया है तो चामल को हम निठाल अच्छी तरीके से चली यह हो चुगा है तो यहां पर मैंने सेम वेजल में एड कर रहे हूं मतन जिसको हमने मारिनेट कर लिया था इसको आड करेंगे इसे आड करने के बद इसे हम अच्छी तरीके से इवन लिक कर लेंगे जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं यहां अच्छी तरीके से कर लेना है वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक और शेयर जरूर करें कमें शेक्शन में बताया किया रेसीपी कैसी लगी मुझे आपकी कमें पने में अच्छी लगते हैं आप देख सकते हैं विजल में थोड़ा समासालवा बच चुका है इसको भ ऑने थोड़ा जाता एट के लिए अकर आपको भी पसंद हो तो आप जायदा करें नहीं तो अप कम भी कर सकते हैं यहां पर जोड़ा सा लेम जूस लेल ए ये लो फुट का अच्छी लिए जिसमें मिने थोड़ा सा वाटर मिक्षट कर देंके लिए थोड़ा सा एट उड़ अन्य पर, तोड़ है जो चुर। गाले को यह एकने स्कृति Και हम चुंप एक considering जिन चिंजर्गाली का जो मिक्षर है इसको और खरेंगे ताहिने ऀया है और brematt करें गेश्च आप कम ज़्यादाब कर दो तो चली इन सब को स्भी करने के बाद अब मैं करेंगे राइस 2 जो की 80 को ङूड़ हो चूकी है यह राइसको एट करेंगे और चलीए अब भड़ी से राइस अरके बाद देखते हैं कि नेक्स प्रिश समें क्या करना है तो भूब कर अंचछी कर लेंगे कि यह पर आप देख सकते हैं तोपर थोड़ Ne tim करेंगे और और फिर तोड़ अगौरी सा तोड़ाइन बीकर लेंगे और लाशब कर आप मिक्षर बनाया थे तो इसको भी आट कर देंगे और इसमें थोड़ा से लेमन जूसाइट करेंगे आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं लेमन एंड कर्ड के साथ बिर्यानी बहुत पसंद है आप जातों कि भी कर सकते हैं अब हम यहाँ पर ग्रीन चीली को रख देंगे और आट यहाँ पर यलो फुट कलर का मिक्षर आट करेंगे में यहां पर यहाँ पर येलो फूट कलर कमें इसलीयाए पर करेंगे कौश मुझे करerson ।o यहां पर आप देख सकते हैं तो इसका थेस तैस्ट बहुत बहुत ज्यादा खतरनाक होगा तो अब्ढ़तें हैन आशों refuse करेंगे आप चाहिए तो जिसमें हमने ओनियंस को फ्राइ कर लिया था वो ऑल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो तक्रीबान हम यह आपर वन का पाट करेंगे और मैंने इसकी लिट को कॉटन क्लॉट के मदद से कवर कर दिया आप चाहे तो अलुमिनियुम फॉयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं हम 20 मिनिट्स मीडियम लो फ्रेम पे कुक करेंगे और बागी के 40 मिनिट्स हमें लो फ्रेम पे कुक करना है टोटल वन हावर हमें अच्छे से क अच्छे भी जरना और हुआ है तो यह जल्दी जल्दी मिक्स करते हैं डिशाओत देह बिगकास्ध मेरी तो सबसे ज्यादा फेवरैट डिश बिख पर चाहिए तो अब के मीरे मेरे चानल को सब्सक्राइब dosap, छलिए अधेना है भी मिकस करते हैं और सो यह चे से यह निस दिश आउट तो देखा आपने कैसे जबसे सा खतरनाक सा निम्मी वाली हमारी दम मिर्यानी बन का त्यार हो चुकिए है आप इसे कर्ड के साथ साथ सर्फ करें बहुत ज्यादर टेस्टी होगी उमीद है आपको यह रेसीपी पसंद आई होगी फिर मिलते हैं ऐसी खतरनाक इं झाल झाल